Hey guys, welcome back. आज मैं यहाँ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दानेदार खोया या mava/Khoya burfi. ये इंस्टेंटली भी बन जाती है और इसमें हम सिर्फ दो इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे, एक है मावा और एक है शक्कर का भूरा। तो आइए हम इसे बनाते हैं। एक नॉन स्टिक पैन को गरम कर लीजिए। अब आप इसमें खोया ऐड कर दीजिए। अगर आपका फ्रिज से निकला हुआ खोया या मावा है तो आप इसे पहले ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट करने के बाद पैन में डालिए। अब हम इसे पूरा ब्राउन नहीं हो जाता तब तक पकाएंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको इसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाना होगा और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे शक्कर का भूरा। आपकी मावे की जितनी भी क्वांटिटी है उससे हाफ आप इसमें शक्कर ऐड कर दीजिए। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करिए और इसे फिर से पकाना है हमें पूरी तरह ब्राउन होने तक। हमें इस बर्फ़ी को दानेदार बनाना है, इसलिए हमने इसमें शक्कर का भूरा यूज़ किया है। अगर आप शक्कर यूज़ करेंगे तो इससे ये दानेदार नहीं बनेगी। ये देखिए, मीडियम टू लो फ्लेम पे पाँच से दस मिनट पकाते हुए मुझे हो गया है और इसका कलर पूरी तरह ब्राउन हो गया है जैसा कि हमें चाहिए। अब आप इसको एक प्लेट में फैला लीजिए और ठंडा होने के बाद हम इसके पीसेस कट करेंगे। तो ये देखिए, हमारी दानेदार खोया की बर्फ़ी बनके तैयार है। आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें बिल्कुल दाना उठ के आ रहा है जैसा कि हमें चाहिए था। तो आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है।